साल 2017 में राजनीती की बिसात पर कई नय चहरे आए इनमें कई ऐसे सुर्माओं ने भी कदम रखा जिन्होंने फिल्मे दुन्या से सफ़र तैकर सियासी दुन्या में भविश्य तलाश ना शुरू किया जहां हम बात कर रहे हूं नेताओं की जो इस साल अभी नेता से राजनीता बने हैं इस साल कई ऐसे बड़े सितारे राजनीती में शामिल हुए जिने जन्यता अब तक एक्टिंग करते ही देखती आई है दक्षुन की राजनीती में तहलका मचाने वाले रजनीकांत और कमल हासन हो या फिर अपने गानों से धूम मचाने वाले पवन सिंग इन दिगजों ने इसे साल नेताओं का चोला ओड़कर सियासी जमी पर कदम रखा है साल 2017 के आखिरी दिन तमिल सूपरस्टार रजनीकांत ने राजनीती में कदम रखकर सब को चौका दिया रजनीकांत को अब तक जनता एक अभिनिता के रूप में देखती आई थी लेकिन अब नए साल में लोग उन्हें राजनीता के रूप में देखेंगे रजनीकांत में अब नई पार्टी बनाने की घोशना कर दी है इस ऐलान के साथ ही उन्होंने अपनी राजनिती पारी की समय सीमा भी तैक कर ली है उन्होंने कहा कि अगर उम्वीदों पर खरा नहीं उतरा तो तीन साल में राजनीती से सन्यास तैह है रजनी कांत अब भले ही राजनेता के रूप में पहचाने जाएंगे लेकिन उनके अभिने को जनता कभी नहीं भूल सकेगी शिवाजी दबास, रोबर्ट, काबिली में रजनी कांत के अलग अंदाज ने ही लोगों के दिलों में उनकी खास जगा बनाई है अब देखना होगा कि एक राजनेता के रूप में जनता उन्हें कितना पसंद करती है रजनी कांत से पहले सियासी जमी पर दक्षिन के ही एक और सूपरस्टार ने कदम रखा था फिल्मों में सबको हसाने वाले अविनेता कमल हासन ने नौमबर में ही अपने राजनीतिक सफर की शुरुआत की थी राजनीती में एंट्री लेते वक्त उन्होंने कहा था कि सियासत में आसफलता से डर्ड नहीं लगता क्योंकि यहां कुछ भी ऐसा नहीं होगा कि जहां दूसरी फिल्म के लिए रुपे कमाना है अब उन्हें सियासत के सफर में सफलता मिलेगी या असफलता ये तो आने वाला वक्त बताएगा लेकिन बड़े परदे पर चाची 420 जैसी फिल्म के साथ धमाल मचाने वाले इस दिगज का अभी ने कोई नहीं भूल सकता राजनीती में कदम रखने वाले कई सितारे ऐसे भी हैं जिन्होंने फिल्मी दुनिया में कदम तो बुलंदियों पर पहुँचने के लिए रखा था लेकिन पहली फिल्म में चमकने से ज्यादा वो माया नगरी में कुछ और खास कमाल नहीं कर पाए जी हां हम बात कर रहे हैं नबे के दशक्त में सूपर हिट हुई फिल्म आशिकी के हीरो राहूल राय की जिनका सिक्का एक्टिंग में नहीं चला तो उन्होंने अब राजनीती में भविश्य तलाशना शुरू कर दिया है लगावे लू जब लिपिष्टिक गाना तो आप सभी ने सुना होगा इन फैक्ट ये गाना अंतर राश्ट्री अस्तर पर भी मशूर हो चुका है इस गाने से अपनी पहचान बनाने वाले मशूर अभिनेता पवन सिंग ने भी इसी साल सियासत में एंट्री मारी है तो ये थी उन अभी नेताओं की जलकियां जिनोंने इस साल राजनीती में कदम रखा अब देखना होगा आने वाले साल में इन सूर्माओं में से सियासत की जमी पर किस किस का सिक्का चमकता है डीवी लाइब की रिपोर्ट